कि हलो फ्रेंड्स बिलकुम टू आवर यूटूब चैनल कंपेटिशन मैं पॉइंट दोस्तों आज है आठ मई आज की इस वीडियो में हम आठ मई के सारे करेंट अब्यार्स पर डिस्कस करेंगे और उस कोस्टन से डिलेटर जितने भी टॉपिक्स होंगे उस सब को भी मैं बताऊंगा और आप हमारे अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर किल किस राजे सरकार ने आयूस कवच कोवीड अप्लिकेशन लॉंच किया है तो उत्तर प्रदेश सरकार ने आयूस कवच कोवीड अप्लिकेशन को लॉंच किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने और इस कोस्टन से डिलेटर टॉपिक है कि आयूस कवच अप्लिकेशन को 2020 को launch किया गया इस application को आयूस मंतराले द्वारा जारी किया गया ठीक है इस app के उपियोग करताओं को यह समझाया जाता है कि आम तोर पर रसोई में इस्तमाल की जाने वाल लॉंग इलाइची दालचीनी तुलसी से COVID-19 की खिलाब लड़ने के लिए शरीर की रोक प्रतिरोधक समता को बढ़ाना है ठीक है नेक्स कोसियन के तरफ चलते हैं दोस्तों किस अंतराज्टरिए संगठन ने लॉस्ट एट होम रिपोर्ट प्रकासित की है ठीक है तो यूनिसेफ ने यूनिसेफ ने लॉस्ट एट होम रिपोर्ट जारी की है यूनिसेफ की बात की जाए तो यूनिसेफ का फूल परम होता है यूनाइटे नेशन चेल्डरेन फॉंड ठीक है यूनिसेफ की अस्थापना 11.1940 को हुआ आता है यह न्यू यार्क सहर में अस्ताफित है ठीक है तोस्तों चलते हैं नेक्स कोस्टन के तरह पर दवाई दवाई दवाईयों का अंतरास्ट्रिय दिबस 2020 का क्या बिसे है ठीक है बिसे क्या है तो यहाँ पर मिडवाईयों के अंतरास्ट्रिय दिबस का बिसे यही है और इस कोस्टन में यह है कि 5 माई को दवाईयों को अंतरास्ट्रिय परिशंग द्वारा मनाया जाता है सबसे में बात तो यह है यह वे लोग हैं जो अपनी जिंद्गी एक मा और एक बच्चे की देखवाल में बिता देते है यहां उनकी समर्पन की भूमिका को उजागर करते है चलते हैं दोस्तों नेक्स कोश्चन के तरफ किस राज्य सरकार ने बिर्सा हरित ग्राम योजना शुडू की है तो जहरकंड सरकार ने जहरकंड सरकार ये जहरकंड सरकार ने बिर्सा हरित ग्राम योजना शुडू की है तो इस कुश्चन से रिलेटे टोबिक चाये जहरकंड सरकार ने चार मई 2020 को दो अन्य योजनाओं के साथ बिर्सा हरित ग्राम योजना की सुरू किया है इस योजना के तहट फलदार पौधे लगाया जाएंगे पौधे रूपन के तीन बर्स के बाद परतेक मतलब तीन बर्स पे परतेक परिवार के लगव पचास अजार के आमदनी होने जा रही है या एक अनुमानी थे ठीक है चलते हैं दोस्तों कोश्प्रस्न संख्या 5 पे किस संगठन ने सुरक्षा दादा दादी और नाना नानी अभ्यान शुरू किया है तो निती आयोग ने हाल में ही निती आयोग ने सुरक्षा दादा दादी और नाना नानी अभ्यान शुरू किया है ठीक है इस questions related main topic है कि 5 माई 2020 को ठीक है नितिया योग ने यानि कि national Indian institution for transforming India ठीक है ने 5 माई 2020 को ठीक है इस अभ्यान को शुरू किया है इसका उद्देश से COVID-19 महामारी में बड़िस नागरीकों की भलाई पर जोड़ देना ठीक है अभ्यान का लक्ष अस्थम बिहार UP MP के प्रस्म संक्या साथ पे सुरी सिक्स पे किस राज्य सरकार ने निगाह योजना सुरू की है तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिमाचल प्रदेश शरकार ने निगाह योजना सुरू की है ठीक है प्रस्म संक्या ऑप्षन डीस का एंसर हो जागा ठीक है निगाह योजना सुर योजनों को सिच्चित समय जन्सिल बनाने और समाजिक दूरी को पालन करने के लिए सरकार ने निगाह योजना शुरू की है ठीक है चलते हैं प्रस्ट सक्या साथ पर दोस्तों किस देश किस देश के नेता को रूस द्वारा दूतिय विस्यूद अस्मारक पदक से समानित किया गया है ठीक है तो उत्तर कूरिया के किम जोंग जी को मतलब अस्मारक पदक से समानित किया गया है ठीक है तो रूसी संके राश्टपती ब्लादिमीर पुतीन ने 2011 के बाद से उत्तर कूरिया के सरबोच नेता किम जोंग को उनके नाजिस जर्मनी पर जीत की 75 साल पे 75 साल पे एक दूती ब्ली सुविद इसमारक पदक से समानित किया है ठीक है चलते हैं दोस्तों प्रसन संक्या आठ पे किस राजे सरकार ने CMAPP एप्लिकेशन को लॉंच किया है ठीक है तो आंधर प्रग्देश की सरकार ने अंथर प्रदेश की सरकार ने CMAPP को लॉंच किया है ठीक है चलते हैं प्रसं संक्या 8 पे प्रसंद संख्यानौ किस फॉर्म ने फोन को छुए बिना लेन देन और बैलेंस का उपयोग करने के लिए भॉय साधारित एप लाँच किया है ठीक है तो भारत पे ने मुवाइल को बिना चुए बैलेंस को लेन देन के लिए एप को लाँच किया है ठीक है भारत पे ने COVID-19 महाबारी में फोन को चुए बिना लेन देन और बैलेंस के उपयोग के लिए दो एप को लाँच किया गया ठीक है जिसमें ने देके पहला है पैसा बोलेगा एप और दूसरा भारत पे बैलेंस ठीक है पैसा बोलेगा ऐप का एक बटन जो लेन देन के लिए availability परदान करेगा और भारत पे बैलेंस में जो पहले QR कोट की तरह होता था वो ही चलेगा ठीक है प्रसन संख्या 10 को देखते हैं दोस्तो किसे यूनेशको गिलर्मो कैनो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइट 2020 से सम्मानित किया गया है ठीक है तो ये जीनेथ विदोया लीमा को यूनेशको गिलर्मो कैनो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम 2020 से सम्मानित किया गया है ठीक है कोलम भी आई खोजी पत्रकाट जीनेथ विदोया लीमा को ब्रेस फ्रीडम प्राइट से सम्मानित किया गया है और प्रेस की सोंतंता दिवस को तीन माई को बनाया जाता है चलिए दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेर करें ठीक है और निक्स्ट कोस्टन्स को मैं कल लेकर आऊंगा